Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों फिर सब सभी का स्वागत है TECH MARINE का एक नया वीडियो पे। दोस्तों बहुत कर लिया स्मार्ट वॉचेस के बात है, अब थोड़ा स्मार्टफोन पे आते हैं क्योंकि ये चैनल पे मैं हर इस चीज़ के बारे में बात करता हूँ। तो आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले, अगर एक सैमसंग लवर हो तो ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देख के लाइक करके शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और बाकी लोग भी देख सकते हो, शायद आप लोगों को अच्छा लगेगा। आ, बात करते हैं Samsung Galaxy A54 के बारे में। ये जो नया स्मार्ट वॉच ये लॉन्च होने वाला है बहुत जल्दी। लॉन्च डेट प्राइस अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, बट जो स्पेसिफिकेशन है वो हम लोगों के सामने आ चुका है। प्राइस बता दो 25 से तीस हज़ार के आसपास शायद हो सकता है, अप्रॉक्स प्राइस में बता रहा हूँ, कंफर्मेशन कुछ भी नहीं है। लॉन्च जो है अप्रैल, शायद अप्रैल पे आपको देखने को मिल जाएगी, अप्रैल या मई शायद आपको देखने को मिल सकता है। अगर किसी के पास इसका जानकारी है तो ज़रूर कमेंट करके मेरे को बता देना। एक एक करके स्पेसिफिकेशंस का बात करते हैं तो 6.4 इंच का आपको one twenty hertz F H D plus AMOLED display मिल रहा है। डिस्प्ले काफ़ी मक्खन है, अगर 25 से तीस हज़ार पे आया तो काफ़ी सही चॉइस रहेगा डिस्प्ले पे। आ, तो डिस्प्ले वगैरह को लेकर कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलता है। इवन दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके प्रोसेसर वगैरह को लेके तो एक्सिनोस 1380 का प्रोसेसर मिल जाता है जो इक्विवेलेंट है S D gen seven gen one के साथ। तो जो इसका अंततः स्कोर है वो काफ़ी सही है, जीपीयू काफ़ी सही देखने को मिल जाता है, ग्राफिक्स वगैरह जो है, गेमिंग वगैरह जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से ये हैंडल कर लेता है। तो प्रोसेसर को लेके इन सच आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। 50 मेगापिक्सल का O I S, 12 megapixel का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो, तो व्लॉगिंग वगैरह के लिए काफ़ी सही हो जाएगा बैक कैमरा से। फ्रंट कैमरा शायद 16 मेगापिक्सल का होने वाला है, कंफर्मेशन नहीं है अभी कुछ। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी आपको देखने को मिल जाता है। एट जी बी रैम ऑप्शन के साथ आएगा, one twenty eight G B and two fifty six G B storage U F S three point one के साथ आएगा। वन you आई फाइव पॉइंट वन के साथ आता है, तो और एक अच्छा चीज़ है। और एक चीज़ है I P sixty seven certification के साथ आता है, तो पानी वगैरह को लेकर भी कोई टेंशन नहीं है। अब मेन बात है कि ये जो स्पेसिफिकेशन है क्या ये पच्चीस तीस हज़ार में सही है? अगर पच्चीस तीस हज़ार प्राइस पैकेट पे या उससे कम प्राइस पे ये फ़ोन मार्केट पे आता है तो मैं बोलूँगा अच्छा चॉइस है। इससे ज़्यादा अगर हो जाता है तो वो मेरे हिसाब से बहुत ही बेकार हो जाएगा, शायद इसके अंदर ही रहेगा इसका प्राइस। अब आप क्या सोचते हैं सैमसंग लवर, तो ज़रूर कमेंट करके बताओ, और चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करो, ट्विटर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मैं अपडेट करते रहता हूँ। इस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।